हेलो एवरीवन, अगर आप कैसे realme C2 तो आप कैसे इस मोबाइल को factory reset यानी कि रीसेट कर सकते हो, वही मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, अगर आपके भी पास है ये वाला realme C2 mobile और आपको इसे factory reset करना है तो बहुत ही सिंपल सा तरीका है जिससे कि आप आपके realme C2 mobile को factory reset कर सकते हो। तो देखो, इसके लिए आपको क्या करना है, बहुत ही सिंपल है। इसके लिए आपको सबसे पहले तो आपका जो मोबाइल है ना, उसमें आपको जो सेटिंग्स का ऐप होता है उसे ओपन कर देना है। अब जैसे आप आपके फ़ोन की सेटिंग ऐप को ओपन करोगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे। तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर एक ऑप्शन को ढूंढ लेना है जिसका नेम होगा कुछ इस तरीके से। तो आप देख सकते हो उसका नेम होगा एडिशनल सेटिंग्स। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, जो एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन है इस ऑप्शन को ढूंढ करके इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो अभी आपको यहाँ पर बहुत सारे जो ऑप्शन है ना वो दिखाई दे रहे होंगे। तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको ऐसे स्क्रॉल करना है और सबसे नीचे की तरफ आना है। तो सबसे नीचे की तरफ आपको ये वाला ऑप्शन दिखाई देगा बैकअप एंड रीसेट का। लेकिन अगर आपको आपके realme के C2 में ये ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा तो फिर आपको क्या करना है, डायरेक्टली सेटिंग को ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च कर देना है बैकअप एंड रीसेट। तो आप जैसे ही सर्च करोगे ना यहाँ पर रीसेट, तो आपको डायरेक्टली ये वाला ऑप्शन दिखाई देगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो रीसेट टू factory setting या फिर बैकअप एंड रीसेट। तो आपको बैकअप रीसेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है तो डायरेक्टली ये वाला ऑप्शन ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा जो कि होगा रीसेट टू factory setting. सबसे नीचे की तरफ ये वाला ऑप्शन होगा, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो रीसेट टू फैक्ट्री सेटिंग्स, आपको कुछ ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा। तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, आप देख सकते हो reset system settings only, erase downloaded apps, ये सारे ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहा है। तो अभी आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। तो इनमें से आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर ये जो इरेज ऑल डेटा वाला ऑप्शन है ना उस पर क्लिक कर देना होगा। लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपके realme C2 में आपने जितने भी फोटोज वीडियोस वगैरह सब कुछ सेव करके रखा होगा या फिर आपके फ़ोन में कोई म्यूजिक होगा, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपका जो भी डेटा है उन सभी डेटा को दूसरे फ़ोन में ले लेना है या फिर उन सभी डेटा को एक बैकअप ले लेना है और उसके बाद में ही आपको factory reset करना है, क्योंकि अगर आप factory reset करोगे तो आपका पूरा का पूरा डेटा डिलीट हो जाएगा। तो अभी आपको अगर क्या करना है, अभी आपको ये इरेज ऑल डेटा वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको नीचे की तरफ दिखाई देगा इरेज डेटा, तो आपको इरेज डेटा वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और आपको फिर एक बार इरेज डेटा वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपकी ईमेल आईडीज वगैरह जो भी कुछ आपके अकाउंट लॉगिन किए होंगे वो सारे के सारे अकाउंट लॉग आउट हो जाएंगे। अब आपने आपके फ़ोन में कोई फोटोज़ वगैरह सेव किया होगा तो वो सब कुछ डिलीट हो जाएगा। तो अभी हमारा realme C2 factory reset यानी कि फॉर्मेट हो रहा है, तो अभी आपको कुछ देर वेट करना होगा। जैसे आप वेट करोगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो अभी आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। तो अभी आपका जो फ़ोन है वो फिर से ऑन हो रहा है, यानी कि अभी हमारा realme का जो C2 mobile है ना वो factory reset हो चुका है कम्प्लीटली। अब जैसे हमारा फ़ोन ऑन होता है तो पूरा का पूरा जो हमारा डेटा है वो डिलीट हो जाएगा। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी हमारा realme का C2 factory reset हो चुका है और अभी हमारा जो फ़ोन है वो ऑन हो रहा है। तो कुछ देर आपको वेट करना होगा क्योंकि factory reset होने में थोड़ा सा टाइम लगता है दोस्तों। तो तब तक आप इस Video को लाइक कर सकते हो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। तो अभी हमारा जो realme का C2 है वो factory reset हो चुका है और अभी आप यहाँ पर देख सकते हो, अभी हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है सिलेक्ट लैंग्वेज, यानी कि अब जब भी हमने न्यू फ़ोन लिया था तब हमारा फ़ोन जैसा था वैसा हो चुका है, पूरा का पूरा डेटा डिलीट हो चुका है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर लैंग्वेज सिलेक्ट करनी होगी और आपका फ़ोन जब नया था वैसे आपको यहाँ पर सेटअप कर देना है। Video देखने के लिए आपका धन्यवाद, thank you so much.